हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlogs में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होंगे, परिवार का ख्याल भी रखते होंगे। तो यहाँ पे राधिका और radhika ki mummy dhruv को बुला के ये पूछ रही है कि माजरा क्या है, तुम यहाँ पे gungun के हाथ में हाथ दे के बैठे हो और यहाँ पे तुम उसके आंसू भी पोंछ रहे हो और तुम यहाँ पे इतने महीने हो गए, तुमने तो शादी भी नहीं किया, तो तुमको क्या gungun से भी प्यार है? तुम क्या gungun को वापस ले जाना चाहते हो? यहाँ dhruv का कहना है मेरे अंदर सॉफ्ट कॉर्नर तो है, पर मैं यहाँ पे ले जाऊंगा कि नहीं ये मैं श्योर नहीं हूँ, क्योंकि मेरे मम्मी पापा मानेंगे कि नहीं पहले मुझे ये देखना है। और यहाँ पे मेन मुद्दा तो ये होता है कि gungun का बच्चा, फ्रेंड्स, gungun का बच्चा क्या उसके मम्मी पापा अपनाएंगे, क्योंकि यहाँ एट्टी परसेंट ट्वेंटी परसेंट जो भी डीएनए हो, पर मेन तो है फादर समर, क्योंकि एट्टी परसेंट तो डीएनए उसी का है। तो यहाँ पे तो किसी और के बच्चे को अपनाने के पीछे दस बार लोग सोचते हैं, तो क्या gungun के इन लॉज क्या सोचेंगे? सोचेंगे, ज़रूर सोचेंगे। अब देखते हैं क्या होता है आगे, क्योंकि gungun तो मुझे नहीं लगता टस से मस होने वाली है। वो समर का घर छोड़ के जाने वालों में से नहीं है, क्योंकि उसको जितना भी है उसको यहाँ समर के घर में ही रहना है और राधिका को ही हैरस करना है। और राधिका, राधिका को तो यहाँ पे जीत हासिल हुई है, पर gungun को वहाँ घर से निकालने में जीत हासिल होगी कि नहीं ये तो कोई भी नहीं बता सकता। ये तो हम लोगों को वेट एंड वॉच ही करना पड़ेगा। तो देखते हैं आगे क्या होता है फ्रेंड्स। यहाँ पे radhika ki mummy तो बहुत चाहती है कि gungun चली जाए घर से, पर यहाँ पे gungun तो जाने को रेडी ही नहीं होगी शायद। अभी देखते हैं आगे आगे क्या होता है, तो फिर मिलते हैं। तो जिसको मेरा आज का vlog अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।